आइए सबसे पहले हम उपसहसंयोजन यौगिकों के नाम से सूत्र बनाने की प्रैक्टिस करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम उदाहरण यहाँ पर ले रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है tetra amine aqua chlorido cobalt three chloride. ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का नाम है और इससे हमें सूत्र बनाना है। हमने सूत्र लिखने का जो नियम है वो सीख लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि यहाँ पर इसकी संरचना में देखें तो नाम जो शुरू हो रहा है वो टेट्राएमीन, जो कि एक लिगेंड है, और लिगेंड आप जानते हैं कॉम्प्लेक्स के अंदर रहता है। तो ये समझ सकते हैं हम यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो पहले आएगा और काउंटर आयन बाद में लिखा जाएगा। अब हमने ये भी जाना है कि जो कॉम्प्लेक्स आयन है वह यहाँ पर अब देखिए धनावेशित भी हो सकता है और उदासीन भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर ये नेगेटिव कभी नहीं होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी नाम लिखा जाता है या अ, अ, सूत्र से हम नाम लिखते हैं या नाम से सूत्र लिखते हैं तो वहाँ पर हमेशा जो कैटायन होता है उसे पहले लिखा जाता है। तो यहाँ पर हमारा ये जो कॉम्प्लेक्स है वो यहाँ पर उदासीन हो सकता है या फिर धनावेशित हो सकता है। यहाँ पर आप देखिए, चूंकि इसे और भी कंफर्म करेंगे, आखिरी में जो नाम आ रहा है वो है क्लोराइड, यानी कि काउंटर आयन क्लोराइड है, और क्लोराइड हम जानते हैं एक नेगेटिव आयन है। तो इससे भी कंफर्म हो जाता है कि जो हमारा कॉम्प्लेक्स है वो कैटायन है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए जो धातु का नाम लिखा हुआ है वह है कोबाल्ट, और हमने नियम में यह भी जाना है कि जब कॉम्प्लेक्स उदासीन होता है या फिर धनावेशित होता है उस समय धातु का नाम ज्यों का त्यों लिखा जाता है। तो इन सब के आधार पर हम ये निष्कर्ष निकालते हैं कि जो यहाँ पर हमारा नाम होगा उसमें कॉम्प्लेक्स आयन पहले होगा जो कि धनावेशित है और काउंटर आयन बाद में है क्लोराइड जो कि ऋणावेशित है। अब हम कॉम्प्लेक्स के अंदर जो हमारे नाम है उनका सूत्र लिखते हैं। तो सबसे पहले हमने नियम में जाना है कि जब हम नाम लिखते हैं तो सबसे पहले धातु का नाम लिखा का संकेत लिखा जाता है। तो यहाँ पर धातु है कोबाल्ट, तो सबसे पहले हम लिखेंगे एक स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर कोबाल्ट के लिए CO संकेत लिख देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर एमीन है, टेट्रा एमीन एक्वा क्लोरिडो, ये लिगेंड्स हैं तीन, और इन तीनों को हम अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में इनका संकेत लिखेंगे। तो सबसे पहले अल्फ़ाबेटिकली कौन आएगा, एमीन, और यहाँ पर एमीन का संकेत हम लिखेंगे एन एच थ्री जो कि ब्रैकेट में रहेगा। साथ ही देखिए उसके सामने लिखा हुआ है टेट्रा, तो उसके नीचे हम लिख देंगे ब्रैकेट के नीचे जो पदांक है या सबस्क्रिप्ट के रूप में यहाँ पर हम लिखेंगे फोर।
इसके बाद दूसरा जो लिगेंड है वो है एक्वा। एक्वा के लिए हम जानते हैं संकेत होता है एच टू ओ और इसे हम ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे क्योंकि ये बहुपरमाणुक लिगेंड है। इसके बाद तीसरा लिगेंड है हमारे पास क्लोरिडो, तो यहाँ पर उसके लिए सी एल लिखा जाएगा। तो इस तरह से कॉम्प्लेक्स का जो सूत्र है हमने लिख दिया है। अब जो, अ, स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज करेंगे और इसके बाद हम काउंटर आयन को लिखेंगे। काउंटर आयन के रूप में यहाँ पर क्लोराइड लिखा हुआ है, तो उसके लिए हम सी एल लिख देते हैं। इस तरह से हमने, अ, संरचना बना ली है। अब हम इनके आवेशों को संतुलित करेंगे और आवेश को संतुलित करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे कि जो यहाँ पर, अ, धातु है, जो सेंट्रल मेटल एटम है, उसकी ऑक्सीकरण संख्या क्या है जो कि आपके नाम में दी हुई है। तो यहाँ पर cobalt, अ, अ, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट पर है। अब इसको यदि हम कॉम्प्लेक्स के अंदर संतुलित करें तो आप देखिए जो एमीन है वो भी उदासीन है, एक्वा है वह भी उदासीन है। यहाँ पर क्लोरिडो एक, अ, नेगेटिव चार्ज लिगेंड है और चूंकि इसकी संख्या एक है इसलिए हमारे पास केवल एक नेगेटिव चार्ज है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए पॉजिटिव चार्ज तीन है जबकि नेगेटिव चार्ज एक है। तो यहाँ पर जो आवेश जो शेष बचता है एक नेगेटिव चार्ज एक पॉजिटिव चार्ज से कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास दो पॉजिटिव चार्ज बचेंगे जिसे हम कॉम्प्लेक्स के ऊपर लिख सकते हैं। अब यहाँ पर दो पॉजिटिव चार्ज हैं और उसके बाद क्योंकि पूरा जो हमारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है वह उदासीन, अ, होगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर देखिए कॉम्प्लेक्स आयन भी दिया हुआ है और काउंटर आयन भी दिया हुआ है। तो यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स है उस पर, अ, आप देख रहे हैं टू प्लस चार्ज है और बाहर जो काउंटर आयन है वहाँ पर क्लोराइड है। तो क्लोराइड में हम जानते हैं कि वन नेगेटिव चार्ज होता है, इसलिए अब यहाँ पर टू प्लस को नेग-, उदासीन करने के लिए हमें दो नेगेटिव चार्ज क्लोराइड आयनों की आवश्यकता होगी। तो काउंटर आयन में हम लिखेंगे सी एल के नीचे टू पदांक लगा देंगे और इस तरह से पूरे नाम की, अ, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के नाम की हम सूत्र लिख सकते हैं। तो इस तरह से, अ, सभी, अ, नियमों को ध्यान में रखते हुए हमें, अ, किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के नाम से सूत्र लिखना है। चलिए अब दूसरा उदाहरण लेते हैं। दूसरा उदाहरण आप देख रहे हैं हमारे पास लिखा हुआ है पोटेशियम टेट्राहाइड्रोक्साइडो जिंकेट सेकंड, या टू भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर नाम लिखा हुआ है, फिर से हमें वही नियम ध्या-, देखना है। यहाँ पर आप देखिए नाम की शुरुआत हो रही है पोटेशियम से। पोटेशियम एक धातु है और धातु यहाँ पर, अ, क्योंकि कैटायनिक होती है और इसलिए इसका नाम पहले लिखा गया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारा जो काउंटर आयन होगा यहाँ पर वह सिंपल कैटायन है और इसका मतलब जो कॉम्प्लेक्स आयन होगा वह ऋण आवेशित होगा, वो एनायनिक होगा।
तो यहाँ पर इनका सूत्र हम लिखेंगे सबसे पहले, क्योंकि पोटेशियम है तो हमें पोटेशियम का संकेत लिखना है के। इसके बाद अभी अभी हमें संख्या की गणना हम अभी नहीं कर पाएंगे और इसके बाद हम लिखते हैं कॉम्प्लेक्स का सूत्र। कॉम्प्लेक्स में आप देखिए सबसे पहले हमको लिखना है धातु का सूत्र। तो धातु के लिए संकेत यहाँ पर है, धातु का नाम दिया हुआ है जिंकेट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स हमारा नेगेटिव है, इसकी भी पहचान हो जाती है क्योंकि यहाँ पर धातु के नाम के अंत में एट आया हुआ है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जिंक के लिए Zn लिखेंगे। उसके बाद जो हमारा यहाँ पर लिगंड है वो है हाइड्रोक्साइडो, यानी कि उसके लिए संकेत लिखेंगे OH और इसे हम ब्रैकेट में लिखेंगे। इसकी संख्या दी हुई है टेट्रा, यानी कि ब्रैकेट के बाहर हम पदांक के रूप में 4 लिख देंगे और इसके बाद हमारा जो स्क्वायर ब्रैकेट है वो क्लोज हो जाएगा। तो इस तरह से हमने इसकी संरचना बना ली है। अब हम आवेशों का संतुलन करेंगे। यहाँ पर हम जानते हैं कि जो धातु है उसकी ऑक्सीकरण संख्या आपको दी हुई है और धातु है इसलिए वो पॉजिटिव है, तो यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण संख्या प्लस टू है। हाइड्रोक्सीडो एक नेगेटिव लिगेंड है और जिस पर एक ऋणावेश पाया जाता है और इसकी संख्या चार है, जो ये दर्शाता है कि यहाँ पर चार ऋणावेश हैं। तो दो जो धनावेश दो ऋणावेश से कैंसिल हो जाएंगे और इस तरह से कॉम्प्लेक्स के ऊपर दो ऋणावेश उपस्थित होगा और इन दो ऋणावेशों को संतुलित करने के लिए हमें कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को उदासीन बनाने के लिए हमें पोटेशियम के नीचे पदांक दो लिखना होगा, जिससे पूरा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड उदासीन हो जाएगा। तो इस तरह से दूसरे उदाहरण का सूत्र भी हमने लिख लिया है। चलिए अगला उदाहरण देखते हैं। अगला उदाहरण आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है पोटेशियम ट्राईऑक्सलेटो एल्यूमिनेट थर्ड। यहाँ पर भी आप वही नियम लिखेंगे, पोटेशियम काउंटर आयन के रूप में होगा तो उसके लिए हम लिख देते हैं यहाँ पर के। इसके बाद कॉम्प्लेक्स आयन हम लिखेंगे, उसके लिए स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर सबसे पहले हम धातु को लिखेंगे। धातु यहाँ पर आप लिख देख सकते हैं एल्यूमिनेट है ना, ये लिखा हुआ है और ये भी दर्शाता है कि हमारा कॉम्प्लेक्स कैसा होगा, नेगेटिवली चार्ज होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एल्यूमिनियम के लिए संकेत Al। इसके बाद हमारा जो लिगेंड है वो है ट्राई ऑक्सलेटो, तो ऑक्सलेटो के लिए जो संकेत होता है वो सी टू ओ फोर होगा, जिसे हम ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे और यहाँ पर उसकी संख्या है तीन, ट्राई, तो उसके पदांक के रूप में हम लिखेंगे थ्री। इस तरह से यहाँ पर संरचना बन गई। अब हमें काउंटर आयन की संख्या कितनी होगी ये निर्धारित करना है, तो फिर से हम आवेश का संतुलन पहले कॉम्प्लेक्स के अंदर करेंगे। तो यहाँ पर एल्यूमिनियम का जो ऑक्सीकरण संख्या है आप देख सकते हैं दिया हुआ है प्लस थ्री।
और यहाँ पर हम जानते हैं कि जो ऑक्सलेटो है वो उस पर दो ऋण आवेश पाया जाता है और यहाँ पर उसकी संख्या है तीन, यानी कि कुल ऋण आवेश हो जाएंगे यहाँ पर छः। धातु पर तीन धनावेश है जबकि लिगेंड पर ऋण तीन ऋण आवेश है, तो तीन धनावेश तीन ऋण आवेश को कैंसिल कर देंगे और बाकी के जो तीन ऋण आवेश हैं वो आ, हमारा जो संकुल आयन है उस पर चार्ज होगा। यहाँ पर थ्री नेगेटिव चार्ज है और इसलिए जब हम कॉम्प्लेक्स को संतुलित करेंगे, उदासीन बनाएंगे, तो यहाँ पर हमें के के नीचे पादांक थ्री लिखना होगा और इस तरह से हमारा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का सूत्र लिखा जाएगा। चलिए इसके बाद हम चौथा उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर उदाहरण है dichlorido bis ethane one two di amine cobalt third. ये हमारा कॉम्प्लेक्स का नाम है और यहाँ पर आप फिर से देख सकते हैं कि जो नाम की शुरुआत हो रही है वो लिगेंड से हो रही है। तो लिगेंड इसका मतलब है कि जो हमारा पहला आयन होगा वो कॉम्प्लेक्स होगा। तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स के अंदर और साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहाँ पर काउंटर आयन नहीं लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि जो हमारा कॉम्प्लेक्स है वो पूरी तरह से उदासीन नहीं होगा बल्कि यह आयन के रूप में होगा। तो इस तरह से सबसे पहले हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर धातु का नाम लिखेंगे। धातु यहाँ पर हमारे पास है कोबाल्ट, जिसकी ऑक्सीडेशन नंबर थ्री है। कोबाल्ट लिखने के बाद हम यहाँ पर दो लिगेंड हमारे पास हैं, डाइक्लोरिडो और उसके अलावा ethane one two di amine, ethane one two di amine जिसे हम शॉर्ट में आ, संकेत के रूप में ई एन लिखते हैं ब्रैकेट के अंदर। तो इस तरह से हम यहाँ पर लिखेंगे सी ओ कोबाल्ट के लिए संकेत, उसके बाद यहाँ पर आएगा डाइक्लोरिडो क्लोरिडो के लिए सी एल टू और इथिलीन या ethane one two di amine cobalt यहाँ पर है, इसके लिए बेस्ट लिखा हुआ है सामने में, तो इसका मतलब है इसकी संख्या भी यहाँ पर दो होगी। तो ब्रैकेट में हम लिखेंगे ई एन और ब्रैकेट के बाहर पादांक के रूप में टू लिखा जाएगा। और यहाँ पर हमारा स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज करेंगे हम और इसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पर आ, जो हमारा कॉम्प्लेक्स है वो आ, या तो उदासीन होगा या फिर उस पर कोई चार्ज होगा। तो यहाँ पर देखिए कोबाल्ट की ऑक्सीकरण संख्या थ्री है, यानी कि इस पर थ्री प्लस आवेश है। इथिलीन डाई एमीन या ethane one two di amine जो है वह उदासीन लिगेंड है। इसलिए यहाँ पर जो क्लोरिडो है वह एक नेगेटिव लिगेंड है जिस पर वन माइनस चार्ज होता है। तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज तीन हो रहे हैं जबकि नेगेटिव चार्ज यहाँ पर दो हैं, तो इसलिए कॉम्प्लेक्स पर वन पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, यानी कि जो हमारा संकुल है वह धनावेशित आयन के रूप में है।
चलिए अगला उदाहरण हम लेते हैं। अगला उदाहरण है टेट्राकार्बोनिल निकल, और यहाँ पर निकल की ऑक्सीडेशन आप देख सकते हैं शून्य लिखी हुई है, यानी तो यहाँ पर हम देखें कि केवल एक ही लिगेंड है कार्बोनिल, जिसे हम संकेत CO के रूप में लिखते हैं। तो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हम लिखेंगे सबसे पहले निकल Ni, उसका संकेत होगा, और उसके बाद हम लिखेंगे कार्बोनिल जो कि ब्रैकेट में लिखा जाएगा, और यहाँ पर टेट्रा संख्या लिखी हुई है, आ, तो उसके पदांक के रूप में हम 4 लिखेंगे। और अब हम जानते हैं कि यहाँ पर जो, अ, कार्बोनिल है वो उदासीन लिगेंड है और निकल की ऑक्सीडेशन नंबर भी शून्य लिखी हुई है, तो इसका मतलब ये जो हमारा पूरा कॉम्प्लेक्स होगा वह एक उदासीन कॉम्प्लेक्स होगा। तो इस तरह से इसके ऊपर चार्ज भी आप लिखकर दिखा सकते हैं, अ, जीरो या नॉट के रूप में। अब इसके बाद हम देखते हैं अगला उदाहरण। अगला उदाहरण है tetrammine di aqua cobalt third chloride. इसका भी ये बहुत ही आसान सा है, इसको भी आप आसानी से समझ सकते हैं। यहाँ पर आपके पास कॉम्प्लेक्स, अ, आयन भी है और एक काउंटर आयन भी है। अ, कॉम्प्लेक्स आयन आपका यहाँ पर पहले लिखा जाएगा क्योंकि नाम की शुरुआत हो रही है लिगेंड से। तो यहाँ पर हम कॉम्प्लेक्स के अंदर लिखेंगे, अ, सबसे पहले धातु, धातु है आपकी कोबाल्ट। इससे भी हम समझ सकते हैं कोबाल्ट है तो जो हमारा कॉम्प्लेक्स होगा या तो धनावेशित होगा या फिर उदासीन होगा। लेकिन यहाँ पर चूंकि काउंटर आयन नेगेटिव लिखा हुआ है क्लोराइड, और इसलिए हमारा जो कॉम्प्लेक्स है वह धनावेशित है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे CO cobalt के लिए संकेत। उसके बाद हमारे पास है टेट्राएमीन, तो NH3, अ, होल 4, अ, उसके बाद आएगा डाई एक्वा यानी कि H2O whole twice, और उसके बाद, अ, यहाँ पर हम ब्रैकेट, अ, स्क्वायर ब्रैकेट को क्लोज करते हैं और उसके बाद हम लिखेंगे क्लोराइड Cl। लेकिन यहाँ पर क्लोराइड की संख्या निर्धारित करने के लिए हमें पहले आवेशों का संतुलन करना होगा। तो पहले हम कॉम्प्लेक्स में के अंदर देखते हैं, तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स में कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री है। अ, दोनों ही हमारे लिगेंड यानी कि एमीन और एक्वा दोनों ही, अ, उदासीन लिगेंड हैं, यानी कि जो धातु पर आवेश है वही हमारे कॉम्प्लेक्स पर आवेश होगा। तो यहाँ पर थ्री प्लस है, अ, चार्ज आ जाएगा और इसलिए उसे चूंकि को-, पूरे कॉम्प्लेक्स को हमको उदासीन करना है तो इसलिए यहाँ पर क्लोराइड की संख्या हमें लिखनी होगी सी एल थ्री, और इस तरह से, अ, पूरे कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का सूत्र लिखेंगे। इसके बाद अगला हम उदाहरण लेते हैं। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है एमीन ब्रोमिडो क्लोरिडो नाइट्रिटो प्लेटिनेट सेकंड। यहाँ पर, अ, ये पूरा नाम लिखा हुआ है और इसका हमें, अ, सूत्र बनाना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखें कि जो पूरा नाम है यहाँ पर भी हमें, क्योंकि लिगेंड से नाम की शुरुआत हो रही है, तो ये हमारा पूरा कॉम्प्लेक्स आयन पहले दिख रहा है और साथ ही हम यहाँ पर देखें कि यहाँ पर काउंटर आयन नहीं है, तो यहाँ पर जो हमारा कॉम्प्लेक्स होगा वो आयन के रूप में होगा और किस आयन के रूप में होगा ये हम धातु के नाम से अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो धातु है उसके लिए लिखा हुआ प्लेटिनेट, और प्लेटिनेट लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि हमारा जो कॉम्प्लेक्स होगा वो ऋणावेशित होगा, क्योंकि ऋणावेशित कॉम्प्लेक्स में ही हम धातु के नाम के अंत में एट लगाते हैं। तो चलिए इसके लिए सूत्र लिखते हैं। सबसे पहले हम धातु का नाम लिखेंगे प्लैटिनम। प्लैटिनम के बाद हम अल्फाबेटिकली ऑर्डर में अपने सारे लिगेंड्स के नाम लिख देंगे, संकेत उनके लिखेंगे। तो यहाँ पर आएगा पहले एमीन, उसके लिए आएगा एन एच थ्री ब्रैकेट के अंदर, उसके बाद है ब्रोमिडो, ब्रोमिडो के लिए हम लिखेंगे बी आर, उसके बाद है क्लोरिडो, उसको लिखेंगे सी एल, और उसके बाद है नाइट्रीटो, और यहाँ पर देखिए हाइफन के बाद लिखा हुआ है एन, तो ये दर्शाता है कि जो नाइट्रीटो है वो नाइट्रोजन के द्वारा सेंट्रल मेटल एटम से संलग्न है। तो तब इसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे एन ओ टू ब्रैकेट के अंदर। तो इस तरह से हमने कॉम्प्लेक्स के अंदर संरचना लिख ली है और इसके बाद हम स्क्वायर ब्रैकेट को क्लोज करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास कोई काउंटर आयन नहीं है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर ऋणावेशित हमारा कॉम्प्लेक्स तो होगा, ये हमने अंदाजा लगा लिया है, लेकिन इस पर कितने ऋणावेश होंगे इसको हम आवेशों के संतुलन के द्वारा पता कर, करते हैं। तो यहाँ पर प्लेटिनम पर देखिए दो पॉजिटिव चार्ज है, इसके ऑक्सीडेशन नंबर टू है। एमीन जो है वो उदासीन लिगेंड है, और इसके अलावा हम देखें कि जो ब्रोमिडो है उस पर वन नेगेटिव चार्ज है, क्लोरिडो पर वन नेगेटिव चार्ज होगा, नाइट्रीटो पर वन नेगेटिव चार्ज होगा, यानी कि हमारे पास दो पॉजिटिव चार्ज हैं धातु पर और तीन नेगेटिव चार्ज लिगेंड्स के द्वारा हैं। तो फाइनली जो हमारे पास आवेश बचेगा वो होगा वन नेगेटिव चार्ज। तो इस तरह से हमारे कॉम्प्लेक्स के ऊपर जो आवेश होगा वह वन नेगेटिव चार्ज होगा, और यह कॉम्प्लेक्स की जो सूत्र आपको दिख रहा है कि यह एक आयनिक कॉम्प्लेक्स है, ऋणावेशित कॉम्प्लेक्स है। चलिए एक और आ, कुछ अलग सा उदाहरण ले लेते हैं। ये उदाहरण है, आप देख सकते हैं डाइक्लोरिडो बिस, और ब्रैकेट में लिखा हुआ है देखिए ethane one two di amine platinum four, और उसके बाद लिखा हुआ है नाइट्रेट। तो यहाँ पर लिगेंड का नाम से शुरुआत हो रही है, इसका मतलब है कि यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो पहले आयन कॉम्प्लेक्स आयन है, और जो सेकंड आप देख रहे हैं नाइट्रेट यहाँ पर लिखा हुआ है, काउंटर आयन बाद में लिखा हुआ है। और चूंकि नाइट्रेट नेगेटिव चार्ज है, है ना, इसलिए हमारा जो कॉम्प्लेक्स है वो पॉजिटिव चार्ज है।
और इस तरह से हम इसका आ, सूत्र लिखते हैं। तो सबसे पहले हम देखिए धातु का नाम लिखेंगे। धातु का नाम यहाँ पर है प्लेटिनम। तो प्लेटिनम के लिए हम पी टी लिख देंगे। उसके बाद हमारे पास देखिए डाइक्लोरिडो, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सी एल टू। और उसके बाद है एथेन वन टू डाई एमीन, जिसे हम संकेत के रूप में ई एन ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ई एन और इसकी संख्या के लिए दिया हुआ है जो बिस, तो इसके लिए यहाँ पर आ जाएगा ब्रैकेट के नीचे जो पदांक के रूप में हम लिखेंगे यहाँ पर टू। तो यहाँ पर हमें ये संरचना बन गई। उसके बाद काउंटर आयन के रूप में हमारे पास है नाइट्रेट, यानी कि यहाँ पर हम लिखेंगे एन ओ थ्री। नाइट्रेट के लिए जो संकेत होता है वो है एन ओ थ्री। लेकिन नाइट्रेट की संख्या कितनी होगी इसका निर्धारण हम आवेश के संतुलन के द्वारा करेंगे। पहले हम देखिए कॉम्प्लेक्स के ऊपर कितना आवेश है। तो यहाँ पर प्लेटिनम की जो ऑक्सीडेशन नंबर आप देख सकते हैं फोर लिखी हुई है, और यहाँ पर जो हमारा एथेन वन टू डाइएमीन है वो उदासीन लिगेंड है, जबकि क्लोरीन के नेगेटिव लिगेंड है और इसकी संख्या दो है। यानी कि दो ऋण आवेश दो धनावेश से जब कैंसिल हो जाते हैं तो हमारे पास धातु के पास बचता है दो धन आवेश, और ये दो धन आवेश हमारे कॉम्प्लेक्स पर आवेश होंगे। तो इस तरह से जो नाइट्रेट है एन ओ थ्री, उससे हमें दो लिखना होगा, और चूंकि ये बहुपरमाणुक अणु है इसलिए हम इसे ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे और इसमें पादांक के रूप में नीचे लिखेंगे दो। तो इस तरह से हमारी इसकी पूरी संरचना बन जाएगी। एक और अंतिम उदाहरण हम देखते हैं। यहाँ पर उदाहरण लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर आयरन थ्री, आयरन की लिखा हुआ है और ऑक्सीडेशन नंबर इसमें थ्री बताई गई है। उसके बाद लिखा हुआ है हेक्सासाइनिडो फेरेट टू, यानी कि यहाँ पर काउंटर आयन के रूप में भी आयरन है और कॉम्प्लेक्स के अंदर जो सेंट्रल मेटल एटम है वह भी आयरन है। लेकिन चूंकि आप नाम से स्पष्ट हो रहा है कि यहाँ पर फेरेट लिखा हुआ है, यानी कि कॉम्प्लेक्स जो हमारा है वह नेगेटिवली चार्ज है और उसमें जो आयरन है या फेरस है वो उसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू है, जबकि बाहर जो आयरन है, है ना, वो काउंटर आयन को हम सामान्य नाम से लिखते हैं तो वहाँ पर कोई नाम में परिवर्तन नहीं होता है और इसकी ऑक्सीडेशन नंबर है थ्री। तो यहाँ पर हम नाम लिखेंगे पहले एफ ई, ये काउंटर आयन हुआ जो कि पॉजिटिव चार्ज है। उसके बाद कॉम्प्लेक्स के अंदर हम लिखेंगे एफ ई और यहाँ पर जो लिगेंड है वो है साइनाइडो, यानी कि सी एन और ब्रैकेट के बाहर, क्योंकि इनकी संख्या है सिक्स, तो इसमें ब्रैकेट के बाहर हम लिखेंगे सिक्स। तो इस तरह से हमारी संरचना बन गई। लेकिन आवेशों का संतुलन पहले हम देखें कि यहाँ पर जो साइनाइडो है वह नेगेटिवली चार्ज लिगेंड है और इसकी संख्या छः है, यानी कि कॉम्प्लेक्स के अंदर हमारे पास छः नेगेटिव चार्ज हुए, जबकि जो फेरेट यहाँ पर लिखा हुआ है उसकी ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू है।
तो यहाँ पर हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स के ऊपर चार्ज आएगा वो हो जाएगा फोर नेगेटिव चार्ज। अब यहाँ पर फोर नेगेटिव चार्ज है, जबकि सामने हम देख रहे हैं जो आयरन है उसकी ऑक्सीडेशन नंबर थ्री बताई गई है। तो यहाँ पर आ, इसको संतुलित करने के लिए हम आ, कुछ ऐसा करते हैं कि यहाँ पर जो नेगेटिवली चार्ज है, फोर नेगेटिव चार्ज है, उसको उसका तीन गुना कर दें तो हमारे पास हो जाएंगे पूरे पूरे बारह नेगेटिव चार्ज। और उसी तरह से जो हमारा आयरन है सामने लिखा हुआ है उस पर थ्री धन आवेश है, उसकी संख्या यदि हम चार लिख दें तो वो भी संख्या हो जाएगी बारह। तो इस तरह से हमारा जो पूरा सूत्र लिखा जाएगा वो हो जाएगा एफ ई फोर और उसके बाद कॉम्प्लेक्स के, के बाहर है ना, क्योंकि यहाँ पर फोर नेगेटिव चार्ज है तो कॉम्प्लेक्स की संख्या हमें तीन बतानी होगी। तो यहाँ पर जो स्क्वायर ब्रैकेट है उसके नीचे दाईं ओर हम थ्री लिखेंगे। तो तीन जो कॉम्प्लेक्स आयन है इसलिए पूरे कॉम्प्लेक्स आयन पर जो कुल ऋणावेश बनेगा वो हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व नेगेटिव चार्ज और जो धातु है उसके भी कुल आवेश हो जाएंगे ट्वेल्व पॉजिटिव चार्ज। और इस तरह से पूरा जो कॉम्प्लेक्स होगा वो उदासीन हो जाएगा और यही इसका सही सूत्र होगा। तो यहाँ पर आपने देखा बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने अलग-अलग प्रकार के लिए और उसके द्वारा हमने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के नेम जो नाम है उनसे हमने इनका फॉर्मूला सूत्र बनाना सीखा है। इसके बाद हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के सूत्र से नाम लिखने की प्रैक्टिस करेंगे।